Hello friends, welcome to my channel Fashion Krozz. Friends, आज मैं आपको प्लाज़ो की कटिंग बताऊंगी मियानी के साथ। ये पूरा एपिसोड देखिएगा क्योंकि ये मियानी स्पेशल है और मैंने इसमें मियानी के टिप्स बताए हैं। ये मैंने दो मीटर कपड़ा लिया है और इसको मैंने चार भागों में तय कर लिया है और इसको मैं प्रेस कर लेते हैं सबसे पहले हम इसको। और ये हमारे पास प्लाज़ो है जो कि ऑलरेडी स्टिच है। इसकी सबसे पहले हम लेंथ नापेंगे। इसकी लेंथ थर्टी सेवन इंच है। अब थर्टी सेवन में हम टू इंच जो है इसके बॉटम में प्लस करते हैं और टू इंच हम इसकी बेल्ट के लिए प्लस करते हैं, तो हम इसमें फोर इंच प्लस कर देते हैं और हमारा ये फोर्टी वन इंच हो जाता है। फोर्टी वन इंच पे हम मार्क लगा देते हैं इसकी लेंथ का और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देते हैं, जैसे कि मैंने वीडियो में दिखाया है आपको। मैंने सीधी लाइन ड्रॉ कर दी है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसकी विड्थ का मेज़रमेंट लेते हैं। इसकी विड्थ जो है नाइनटीन इंच, मतलब उन्नीस इंच आई है। तो उन्नीस में हम stitching में हमारा वन इंच जाएगा तो हम ट्वेंटी इंच इसकी विड्थ लेते हैं। ट्वेंटी इंच पे हम मार्क लगा देते हैं। अब हम इसका क्रोच एरिया का मेज़रमेंट लेते हैं। इसका आसन का यानी कि क्रोच एरिया का जो मेज़रमेंट है वो पंद्रह इंच है और टू इंच हम इसकी बेल्ट का प्लस करेंगे तो ये सेवनटीन यानी कि सत्रह इंच का हो जाएगा। तो हम सत्रह इंच पे मार्क, इसका क्रोच एरिया का मार्क लगाएंगे। ये जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं हमने सत्रह इंच पे मार्क लगा दिया है। और फिर एक जो लाइन है मैंने ड्रॉ कर दी है सीधी। उसके बाद में इसका बॉटम का मेज़रमेंट, इस प्लाज़ो का जो है बॉटम वो उसका मेज़रमेंट लेती हूँ जो कि थर्टीन इंच है, तेरह इंच है। और तेरह में मैं stitching के लिए वन प्लस करती हूँ तो मैंने फोर्टीन पे इसका मार्क लगा दिया है। ये मैंने शेप स्केल से इस पर एक अंदाजे के लिए इस, इस ड्रॉ किया है, लेकिन जो इसका शेप है वो इस प्लाज़ो को रख कर ही मैं दूंगी। ये देखिए मैंने जो stitching वाला जो प्लाज़ो है जो स्टिच हो चुका है उसको रख के इसका शेप का जो है वो दे दिया है। और अब हम जो हमने लाइंस ड्रॉ की हैं उस पर कटिंग करेंगे। फ्रेंड्स, ये एक हैवी साइज़ प्लाजो है, ध्यान रखिएगा। और हैवी साइज़ प्लाजो जो कि वन साइड से आ, मैंने कटिंग नहीं की है, एक साइड से ही कटिंग की है। ये उनके लिए बहुत कंफर्टेबल रहता है जिनका हैवी साइज़ होता है। तो ऐसे लोगों को जिनका 45 प्लस का साइज़ हो उनको जो है इसी तरीके से कटिंग करनी चाहिए प्लाजो की, वो ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं। तो ये हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। अब हम अपने मेन पॉइंट पर आएंगे, जो कि हमारी वीडियो का मेन पॉइंट है, मियानी। और अब हम जो ये जुड़ा हुआ है इसको हम कटिंग कर लेते हैं नीचे से दो पार्ट्स में। ये हम इसको हटा देते हैं। अब हम मियानी पर आएंगे अपनी। मियानी मैंने नाइन इंच इसकी चौड़ाई और नाइन इंच इसकी लंबाई का एक टुकड़ा लिया है, जो कि मैंने एक कॉर्नर से इसको फोल्ड किया है और इसको डबल फोल्ड कर लिया है और नाइन इंच पे मैंने मार्क कर दिया है और इस मार्क पर मैंने कटिंग कर ली है, जिस तरह से आपने वीडियो में देखा है। और अब मैं इसको दो भागों में डिवाइड कर देती हूँ। इसको हमेशा और एक कपड़े में ही मियानी बनानी चाहिए। आज का सीक्रेट टिप यही है कि हमें मियानी हमेशा और एक कपड़े में बनानी चाहिए। देखिए ये क्योंकि स्ट्रेचेबल होता है, ये देखिए, और ये स्ट्रेच इजीली हो जाता है, इसलिए मियानी हमेशा आप और एक कपड़े में ही बना।